Sunny Makes Money ये मेरी पहली बुक है। ये simple guide for installing solar. इसमें हमने एक एक चैप्टर को डिटेल में लिखा है, पर एकदम सिंपल भाषा में। ये बुक का इंडेक्स मैं पढ़ के सुनाता हूँ। इसमें पहला आइटम है हाउ सोलर वर्क्स. इसमें हमने ये समझाया है कि सोलर पावर प्लांट जो है वो कैसे चलता है और इसको कैसे बनाते हैं, इसमें क्या क्या मेन पार्ट्स होते हैं। इसके बाद हमने कंपोनेंट्स और इम्पोर्टेंट फंक्शंस इसको कवर किया है। इसके बाद type of solar power plants, यहाँ पर हमने ऑन ग्रिड, हाइब्रिड और ऑफ ग्रिड ये तीनों प्लांट्स के बारे में डिस्कस किया है। इसके अलावा सोलर थम्स रूल रहता है। ये सोलर थम्स रूल का मतलब होता है कि कुछ पैरामीटर्स है, जैसे कि एक पैरामीटर ये है कि एक किलोवाट अगर सोलर पावर प्लांट लगाना है तो हमें 80 स्क्वायर फीट की ज़रूरत है। दूसरा एक थंब रूल ये है कि अगर एक किलोवाट का प्लांट होता है तो उसका इंडिया में एवरेज जनरेशन जो है वो 1300 यूनिट्स पर किलोवाट पर आवर होता है। तो इस तरह से काफ़ी थंब रूल्स हैं, इसको हमने नोट किया है। उसके बाद हमने लिखा है कि ये सोलर पावर क्यों लगाना चाहिए और इसके क्या फ़ायदे हैं। फिर एक और चैप्टर है जहाँ पर हमने बिजनेस मॉडल्स के बारे में डिस्कस किया है। ये बिजनेस मॉडल्स का मतलब ये होता है कि कोई भी कंज्यूमर जो सोलर पावर प्लांट लगाना चाहता है वो कैपेक्स पर लगा सकता है। इसका मतलब ये है कि वो खुद इन्वेस्ट करेगा और खुद पावर कंज्यूम करेगा। दूसरा एक मॉडल है ओपेक्स मॉडल। तो ओपेक्स मॉडल में क्या होता है कि कोई इन्वेस्टर आके आपके छत पर प्लांट लगाता है और आपको डिस्काउंटेड रेट पर सोलर का पावर सेल करता है। तीसरा मॉडल होता है ओपन एक्सेस। तो ओपन एक्सेस का मतलब ये होता है कि अगर आपका प्लांट बहुत बड़ा है और आपकी छत पर इतनी जगह नहीं है कि आप पूरा प्लांट लगा सकें, तो कुछ रूल्स के बाद में कुछ पॉलिसीज़ को एप्लीकेबल समझकर आप जो प्लांट है वो कहीं पर भी बहुत बड़े स्केल में कोई बड़े ग्राउंड पर लगा सकते हैं और वहाँ से आप पावर आप अपने कंजम्पशन की जगह पर ले सकते हैं। तो इस तरह से काफ़ी मॉडल्स होते हैं जिसको हमने इस चैप्टर में समझाया है। इसके बाद में हमने इन्वेस्टमेंट, सेविंग्स और रिटर्न्स इसके बारे में बताया। जैसे कि हम कभी भी किसी कस्टमर के पास जाते हैं और अगर वो बिजनेसमैन हो, अगर वो फाइनेंस के बारे में समझता हो, तो उसका सबसे पहला क्वेश्चन ये नहीं होता है कि आप कौन सा पैनल यूज़ करने वाले हैं, कौन सा इन्वर्टर यूज़ करने वाले हैं, आपके पैनल की इफिशियंसी क्या है, ये सारे क्वेश्चंस वो लोग नहीं पूछते हैं। वो ये पूछते हैं कि अगर हमने एक लाख रुपया इन्वेस्ट किया तो हमारा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न क्या है, हमारा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है, हमारा पेबैक पीरियड क्या है। तो ये सारे काफ़ी फाइनेंशियल क्वेश्चंस पूछते हैं जिसका हमने यहाँ पर डिटेल में एकदम आसानी से समझाया है कि जो कोई भी समझ सकता है और इससे सीख सकता है। इसके बाद में हमने क्या क्या स्टेप्स आपको लेने हैं जब भी आप सोलर पावर प्लांट बनाना चाहते हैं तो आप क्या क्या स्टेप्स लोगे, वो स्टेप्स बताए, फिर सिस्टम्स बताइए। और एंड में हमने operational maintenance, performance monitoring, after sale service, performance guarantee, बहुत सारी चीज़ों को हमने डिटेल में समझाया है।
तो आप भी ये बुक अमेज़न से खरीद सकते हैं और बहुत सारी वेबसाइट्स पर ये बुक मिलती है। आप इसे खरीदिए और पढ़िए और सोलर लगाइए। चलिए सोलर लगाते हैं।